हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और मॉर्निंग का सारा काम ख़त्म करके मैं मॉर्निंग का पूजा कर रही हूँ। तो ये क्लिप जो है, ये क्लिप सैटरडे का क्लिप है। तो यहाँ पे अभी मैं किचन में आ गई हूँ और किचन में मॉर्निंग का मैं बना रही हूँ चाय। और अभी ये जो कढ़ाई देख रहे हो ना, ये जो है नया वाला कढ़ाई है जो मेरे सासू माँ ला दिए थे वो। तो इसमें मैं अभी बना रही हूँ। सबसे पहले मैं इसको धो ली थी और इतना दिनों के बाद मैं इसमें बना रही हूँ। तो नया चीज़ में पहले जो है मीठा बनाना चाहिए था, तो मैं सोची क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ। तो फिर मैं इसमें ना थोड़ा सा जो है हलवा बना देती हूँ, क्योंकि आज मैं सुबह से मतलब बच्चों का छुट्टी छुट्टी था ना, तो सुबह से कोई ब्रेकफास्ट वगैरह कुछ भी नहीं बनाई थी। तो फटाफट मैं <laughs> घर के काम ख़त्म होने के बाद फिर मैं नहा के आ गई किचन में। तो मैंने सोचा कि ब्रेकफास्ट में ये मैं थोड़ा सा हलवा ही बना देती हूँ। तो ये आ, सूजी रखा था तो इसका मैं हलवा बना रही हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं इसमें घी डाल देती हूँ और सूजी को अच्छी तरह से भुनने के बाद फिर मैं इसमें पानी जो है डाल देती हूँ, चीनी और पानी। तो मेरा हलवा भी बन जाता है थोड़ी देर बाद। और अभी मैं चाय पी लेती हूँ, इनको भी मैंने चाय दे दिया है। मनीषा भी अभी चाय और बिस्किट खा रही है और मैं खा रही हूँ चाय और रस। फिर थोड़ी देर बाद मैं खाना बनाने में लग गई हूँ। तो खाने में मैं चावल बिठाई थी बड़े वाले पतीले में और उसके बाद जो है मैं अभी बना रही हूँ आज कटहल की सब्ज़ी। तो आज पहली बार इस सीज़न में हम लोग जो है कटहल लाए थे, तो अभी मैं वही बना रही हूँ। तो सबसे पहले अभी ये देखिए, कुछ यहाँ पे प्याज वगैरह जो है भून लेती हूँ। हींग जीरा मैंने डाल दिया था और लहसुन अदरक इन सब का मैं पेस्ट बना लूँगी और सारे मसाले वगैरह भून लूँगी ना, उसके बाद मैं कटहल को डालूँगी और फिर उसको जो है सीटी लगा दूँगी। तो ये देखिए, ये मेरा प्याज जो है भून चुका है और प्याज ना थोड़ा सा मैं बड़े बड़े में काटी थी। तो ये देखिए, प्याज अभी भून चुका था, इसमें मैं मसाले डाल देती हूँ। तो मसाले में मैंने सब कुछ इसमें मिला के पीस दिया था और अच्छी तरह से इसको ना भून लूँगी। तो अभी थोड़ा थोड़ा तेल छोड़ दिया है और भी थोड़ा सा भी तेल छोड़ेगा। उसके बाद जो है इसमें मैं कटहल को डाल देती हूँ। तो ये देखिए कटहल को मैंने डाल दिया है और ये जो कटहल था ना ये आ, अच्छा लगा था क्योंकि अभी फ़र्स्ट टाइम आया था और फ़र्स्ट टाइम मतलब कटहल की सब्ज़ी मैं बना रही थी इस सीज़न में तो अच्छा लगा था। और बस चावल बनता है और कटहल की सब्ज़ी मैं बनाती हूँ। आज जो है मैंने दाल नहीं बनाया था।
तो अभी ना हम लोग जो है खाना वगैरह खा के फ्री हो गए हैं और अभी मैं बर्तन जो है मैं वॉश नहीं की हूँ, अभी मैं करूँगी थोड़ी देर बाद। तो अभी मैं सोची कि मैं कुछ बातें कर लेती हूँ आप लोगों के साथ। तो इससे पहले वाला जो मेरा वीडियो गया था ना, लास्ट वीडियो, तो उसमें काफ़ी सारे आप सबके कमेंट आ रहे थे। उसमें से तो कुछ तो बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आए कि मतलब अच्छा है, ज़रूरत की चीज़ें लेना चाहिए। और कुछ तो ऐसे कमेंट आए कि अच्छे के लिए, मेरे अच्छे के लिए बोल रहे थे कि जैसे कि नहीं आप पैसा सेव कीजिए बच्चों के फ्यूचर के लिए, तो वो भी मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और कुछ लोगों के ऐसे ऐसे कमेंट आए ना, वो बोल रहे थे मतलब Competition करती हो, नकल करती हो, आ, तो इस तरीके के कमेंट आ रहे थे। तो नकल, Competition, तो ऐसे क्या बात है इसमें? अगर घर के लिए कुछ ख़रीदारी करेंगे तो क्या ये Competition हो गया, ये नकल हो गया? तो ऐसा कुछ नहीं है। जो मेरे घर के लिए मैंने पहले ही, जैसे कि मैं धीरे धीरे करके कुछ ना कुछ मैं अपना जो है लेती रहती हूँ एक एक सामान। तो कुछ दिन पहले जो है मैंने बेड लिया था, फिर सोफ़ा लिया था, तो उसमें भी आप सबके बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि नहीं नकल चल रहा है, Competition चल रहा है। तो अभी भी मैंने कुछ मतलब वीडियोस में दिखाया था कि मैं ये लूँगी वो लूँगी, अलमीरा वगैरह लूँगी, ड्रेसिंग लूँगी, तो उसमें भी आप लोग के बोल रहे थे कि Competition, नकल। तो ऐसा कुछ नहीं है, मेरे घर के लिए ज़रूरत की चीज़ें थी, आ, कुछ ज़रूरी थी, मतलब बहुत ही ज़रूरी है। अलमीरा, ड्रेसिंग जो है मेरे घर के लिए ज़रूरी है। तो बस मैं एक एक करके ले रही हूँ, अभी फ़िलहाल तो सारे नहीं ले रही हूँ, एक एक करके ही ले रही हूँ। तो वही अभी मैं दिखाऊंगी मेरे आने वाले वीडियो में मैंने क्या क्या लिया है। तो इस वीडियो में मैं आप सबको ये कहना चाहती हूँ कि इसमें कोई Competition की बात नहीं है, कोई नकल की बात नहीं है। जिसको जो चीज़ ज़रूरत होता है ना वो ख़रीदता ही है। आप लोग भी ख़रीदारी करते होंगे, आप लोग के घर के लिए कुछ ज़रूरत पड़ता है तो तो क्या आप लोग भी किसी अपने रिश्तेदार के नकल करते हो क्या? नहीं ना, आपके घर के ज़रूरत पड़ता है इसलिए आप ख़रीदारी करती हो। तो बस मैंने भी ख़रीदारी किया, धीरे धीरे करके कुछ ना कुछ मैं ख़रीदती रहती हूँ। शुरू से ही मैं कपड़े वगैरह भी ख़रीदती रहती हूँ, कुछ मेरे घर की जो ज़रूरत रहते हैं वो भी मैं ख़रीदती रहती हूँ।
तो ये था और कोई किसी का नकल नहीं करता, कोई किसी का Competition नहीं करता है, बस जिसको जो ज़रूरत होता है वो ख़रीदते हैं। तो बस मैं यही कहना चाहती हूँ तो प्लीज़ ऐसा मत बोलिए किसी को कि नकल करते हैं या Competition चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये था और चलिए अभी मैं कर लेती हूँ बाकी काम और यहाँ पे डुग्गू बैठा है तो डुग्गू खा रहा है बिस्किट। तो अभी ये थोड़ा सा गुस्से में है क्योंकि अभी ये साइकिल चला चला रहा था तो ये ना बोल रहा था कि छत पे जाना है। तो हमने मना किया कि नहीं, अभी छत पे नहीं जाना है। तो इसीलिए गुस्सा है ये, अभी बात नहीं करेगा। <laughs> तो ऐसे खुश है, ये साइकिल, ये बहुत दिनों से बोल रहा था कि मम्मी साइकिल चाहिए, पापा साइकिल चाहिए। तो फिर फाइनली इस बार जो है इसका साइकिल ख़रीदा गया और ये खुश था। डुग्गू अभी नहीं बात करेगा। <laughs> तो ये थी, चलिए मैं अभी वो यहाँ पे अभी ये देखिए दूध लाए थे ना तो ये दूध जो है फट गया है। तो इसका मैं देखती हूँ क्या बनाऊँगी, पनीर बनाऊँगी। तो एक किलो दूध था इसमें और सारा जो है फट गया। चलिए मैं इसका भी पनीर बना देती हूँ।
शाम हो गया है, चलो। तो अभी मैं गई थी नीचे डुग्गू को बुलाने और गोलू भी खेल रहा था तो गोलू और डुग्गू दोनों आ गए हैं। और मनीषा जो है बहुत ही कम जाती है खेलने के लिए मतलब कभी-कभी जाती है। और यहाँ पे ये देखिए मैं जो हमारा ये दूध फट गया था ना, उस दूध का मैं पनीर बना दी थी। और इसमें मैं बारीक कटा हुआ हरी मिर्च डाल देती हूँ, बारीक कटा हुआ प्याज डाल देती हूँ और सिंपल वाले पनीर के पराठे में बनाती हूँ तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला है और हाँ नमक डाला है, मिर्ची और प्याज, इन सबको डाल के अच्छी तरह से मिला लिए हैं। आटा मैं गूंद के रख दी थी, तो आटा जब गूंदने के टाइम में थोड़ा सा उसमें नमक भी डाल दी थी और फिर इसके पनीर के पराठे बनाऊंगी। तो यहाँ पे मनीषा जो है वो भी कुछ कुछ काम कर रही है, मतलब सब्ज़ी बना रही है। और यहाँ पे ये देखिए मैं पनीर के पराठे बनाती हूँ। तो सबसे पहले इसमें मैं ये मनीषा ना <laughs> प्याज थोड़ा सा बड़ा बड़ा काटी थी, तो फिर मैं इसी को डाल के और बना देती हूँ। और गोलू ना वो जो है पनीर उसको बहुत ही कम पसंद आता है। तो उसके लिए ना मैं अभी सिंपल वाले मतलब तिरिंगल वाले पराठे होते हैं ना, वो मैं बना रही हूँ गोलू के लिए और डुग्गू के लिए अभी मैं बना रही हूँ पनीर के पराठे और मनीषा जो है नॉर्मल सिंपल रोटी खाएगी। तो बच्चों का अलग अलग फरमाइश होते रहता है। तो कोई नहीं कभी कभी करना पड़ता है बच्चों का फरमाइश पूरा। और ये देखिए, अभी मैं डुग्गू को पराठे दे दी हूँ, गोलू को तिरिंगल वाले पराठे और अचार खा रहा है।
अभी मेरे सारे पनीर के पराठे जो है बन गए हैं और बच्चे खा लिए हैं। और अभी बर्तन अभी मुझे धोना बाकी है तो मैं भी जा रही हूँ खाने। तो ये देखिए, ये मेरा पनीर के पराठे और मैंने जो है अचार रख लिया है। और ये देखिए यहाँ पे गोलू ना इतना जल्दी आज सो गया ना, बहुत जल्दी, क्योंकि थक गया था। और आजकल ना गर्मी लगने लग गई है तो रात को हम लोग सोते हैं ना तो पंखा जो है चला के सोते हैं। ये भी खा लिया है। और खाना है? तो मैं खा लेती हूँ, उसके बाद जो है बर्तन धोऊंगी और फिर मेरा जो है रूटीन ख़त्म हो जाएगा। थोड़ा सा मैं मोबाइल का काम करूँगी।